हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? अपने व्यूअर्स के डिमांड पर मैं Plant Science के Scope एंड college Review से संबंधित वीडियो के पार्ट टू को लेकर हाजिर हूं। इस वीडियो में Plant Science के Scope एंड Review को एक्सप्लेन करने का भरपूर प्रयास किया है, लेकिन एक छोटे से वीडियो में Plant Science के सभी ब्रांच को समाहित करना बड़ा मुश्किल है। तो मैं आशा करूंगा कि आप लोगों को जहां भी कमी लगे उसे कमेंट में जरूर लिखिएगा, ताकि मैं अन्य नए टॉपिक जो इसमें छूट गया हो के ऊपर नया वीडियो बना दूंगा, ताकि हमारे व्यूअर्स को कंप्लीट जानकारी मिल सके। तो जो चैनल पर नए हैं उनका भी स्वागत है, जुड़िए इस चैनल के साथ और पढ़िए विज्ञान के अलग-अलग टॉपिक हमारे साथ। फिलहाल हम लोग इस वीडियो में पार्ट टू जो कि अंतिम भाग है को स्टार्ट करते हैं। Plant Science is a broad discipline. वास्तव में Plant Science एक ब्रॉड डिसिप्लिन है और वर्तमान युग में इसका Scope काफी डाइवर्सिफाइड है और अगर इसके सब डिसिप्लिन को इंक्लूड करके देखा जाए तो इसके Scope की कोई कमी ही नहीं है। Today our food has become very polluted. Corona ने साबित कर दिया है कि आज के समय में हमारा भोजन जो कि मुख्य रूप से पौधों से प्राप्त होता है बहुत दूषित हो चुका है और इसका मुख्य कारण जनसंख्या वृद्धि, आधुनिकीकरण, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड एवं केमिकल फर्टिलाइजर्स का अंधाधुंध प्रयोग और जंगलों की कटाई इत्यादि है। There is a large diversity of plants in the world. संसार में पौधों की विविधता काफी अधिक है और अभी तक लगभग पांच लाख स्पीसीज को क्लासिफाई किया जा चुका है और प्रत्येक वर्ष इस संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। All types of plants need to be designed according to today's environment. खाद्यान्न, दलहन, तेलहन, औषधीय पौधों, टिम्बर यील्डिंग प्लांट आदि सभी प्रकार के पौधों का उत्पादन के साथ-साथ क्वालिटी में इंप्रूवमेंट करने का काफी Scope है। क्योंकि बढ़ती हुई जनसंख्या की जरूरतों को पूरा करने के लिए सभी प्रकार के पौधों को आज के इन्वायरमेंट के अनुसार डिजाइन करने की आवश्यकता है। Today many species have also come on the verge of extinction because humans have exploited nature excessively. आज बहुत सारे स्पीसीज समाप्ति के कगार पर भी आ गया है क्योंकि मनुष्यों ने प्रकृति का अत्यधिक दोहन किया है। ये आज की बहुत बड़ी जरूरत है कि हम समाप्त हो रहे स्पीसीज को बचाने की कोशिश करें। प्रकृति के संतुलन के लिए पौधों और जानवरों के साथ मनुष्य को प्यार से पेश आना ही होगा और अपने लालच को छोड़कर इन सब की सुरक्षा करनी होगी। मनुष्यों के लालच के कारण ही गिद्ध यानी कि वल्चर आज के समय में अपने अस्तित्व को समाप्त कर दिया है। आप सभी जानते हैं कि वल्चर जैव चक्र में कितना बड़ा योगदान देता था। इसका परिणाम मनुष्य को आज भोगना पड़ रहा है। इसलिए आज विज्ञान खास करके Plant Science का Scope काफी बढ़ जाता है क्योंकि इन जीवों की सुरक्षा के लिए कई नए डिसिप्लिन को भी बनाया गया है।
In fact much work remains to be done in the field of plant science for the overall development of man. वास्तव में मनुष्य के ओवरऑल विकास के लिए Plant Science के क्षेत्र में काफी काम करना बाकी है। अभी भी हम पौधों के बारे में बहुत कम जानते हैं। इन पौधों में सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के लिए भी स्टडी किया जा रहा है, लेकिन अभी भी बहुत कम विकास हुआ है इस ओर। बहुत से स्पीसीज में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की समस्या भी है और जिसके कारण सीड प्रोडक्शन में समस्या आती है। यही कारण है कि आज Plant Science के एक सब डिसिप्लिन के रूप में सीड साइंस एंड टेक्नोलॉजी का विकास हुआ है। अभी भी सीड साइंस एंड टेक्नोलॉजी अपने स्टार्टिंग फेज में है, अतः सीड प्रोडक्शन के क्षेत्र में भी काफी Scope है। There is a great potential for the development of medicinal plants. औषधीय पौधों के विकास की काफी प्रबल संभावना है। अभी भी सभी औषधीय पौधों का अध्ययन नहीं हो पाया है, इसमें भी काफी संभावना है। In fact we can understand the scope of plant science from its extensive use. वास्तव में Plant Science का Scope हम इसके बृहत यूज से समझ सकते हैं। प्लांट के संपूर्ण उपयोग के लिए इसके सर्वांगीण विकास की जरूरत है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए Plant Science के अलग-अलग सब डिसिप्लिन्स हैं, जिसमें पौधों को मनुष्य के हित में और आज के क्लाइमेट के अनुसार डिजाइन करने की कैपेसिटी है और इसलिए Plant Science का Scope काफी बृहत हो जाता है। किसी भी विषय का Scope इस बात पर भी निर्भर करता है कि उस विषय में लोगों का सेल्फ इंटरेस्ट कितना है। Plant Science में तो इसकी सबसे ज्यादा जरूरत है। सेल्फ इंटरेस्ट ही कई बार किसी विषय का Scope बन जाता है। आप मेंडल और उसके स्वीट पी को याद करें। मेंडल के सेल्फ इंटरेस्ट ने जेनेटिक्स को जन्म दिया और आज जेनेटिक्स का Scope किसी से छुपा हुआ तो नहीं है ना। जापान के बीएससी के स्टूडेंट एच किहरा को याद करिए, उसके सेल्फ इंटरेस्ट ने ट्रिप्लॉइड वाटरमेलन को का Scope दिया। डॉक्टर बीपी पाल के रोज के प्रति अट्रैक्शन ने उन्हें रोज ब्रीडर बनाया। ऐसे उदाहरण इतिहास में भरे पड़े हैं। रिसर्च एंड डेवलपमेंट की आवश्यकता भी Plant Science के Scope को बढ़ाता है। आज गवर्नमेंट सेक्टर के साथ-साथ प्राइवेट कंपनी भी प्लांट के रिसर्च एंड डेवलपमेंट के कार्य में लगा हुआ है। गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, जो Plant Science के Scope को काफी बढ़ा देता है। सरकारी स्तर पर दुनिया के सभी देश प्लांट के इंप्रूवमेंट में लगे हुए हैं। गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज की ही भांति प्राइवेट जॉब अपॉर्चुनिटीज भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, जो Plant Science के Scope में काफी इजाफा कर देते हैं। Plant Science में बिजनेस अपॉर्चुनिटीज भी काफी ज्यादा है।
प्लांट पर आधारित बिजनेस जनरली फायदेमंद ही रहता है, इसलिए बिजनेस अपॉर्चुनिटीज भी Plant Science के Scope में बढ़ोतरी करता है। निष्कर्ष के रूप में मैं विद्यार्थियों से कहना चाहूंगा कि आप लोग Plant Science के उस डिसिप्लिन से जुड़ने की कोशिश करें जिसमें आपका सेल्फ इंटरेस्ट हो, क्योंकि Plant Science के सभी डिसिप्लिन में Scope है, किसी में कम तो किसी में ज्यादा। लेकिन आपको अपने इंटरेस्ट को सर्वोपरि स्थान देना चाहिए, क्योंकि बेमन से किया गया काम आपको सेटिस्फेक्शन कभी नहीं दे सकता है। इसके बाद आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट की अपॉर्चुनिटीज देखनी चाहिए। फिर गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के अलावे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को भी देखना चाहिए। मैंने एग्रीकल्चर में गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आप मेरे चैनल को विजिट करें, वैसे मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। कोई भी स्टूडेंट जो नेचर लवर है या जिसका प्लांट में इंटरेस्ट है और जिसके अंदर साइंटिफिक एटीट्यूड है, वे अपना करियर Plant Science में बना सकते हैं। इसके लिए Plant Science के अंतर्गत निम्नलिखित करियर अपॉर्चुनिटीज हो सकता है: teaching, research, industries, taxonomist, botanist, aquatic biologist, conservationist, environmental scientist, biochemist, biophysicist, herbarium keeper, nursery manager, plant breeder, tissue culturist, tree surgeon, marketing etcetera. इस सब के अतिरिक्त भी कई करियर अपॉर्चुनिटीज है Plant Science में जो यहाँ एनलिस्टेड नहीं है। इस वीडियो को मैंने ओवरऑल Plant Science को ध्यान में रखकर बनाया है। अगर आप लोग Plant Science के अन्य डिसिप्लिन्स के Scope को जानना चाहते हैं तो कमेंट में लिखिए, मैं उस पर भी अलग से वीडियो बना दूंगा। अगले स्लाइड में हम Plant Science के खास करके Botany के लिए college review करेंगे। Plant Science के क्षेत्र में एमएससी Botany इंडिया के बहुत से यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है। यहाँ स्टेट वाइज यूनिवर्सिटी का लिस्ट दिया हुआ है जहां एमएससी Botany की पढ़ाई होती है। असम में 6 यूनिवर्सिटीज है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, जिसमें से कि 3 गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज है एंड 3 प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है। अगर बिहार की बात करें तो टोटल 13 यूनिवर्सिटीज है एमएससी Botany के लिए, जिसमें से कि 11 यूनिवर्सिटीज गवर्नमेंट है एंड 2 प्राइवेट है। इसी तरीका से बाकी चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश एंड जम्मू कश्मीर के लिए आप यहाँ पर यूनिवर्सिटीज देख सकते हैं जहां पर कि एमएससी Botany की पढ़ाई होती है। झारखंड, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, उड़ीसा के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये सीट है। आ, आप उदाहरण के लिए देख ले, झारखंड में 11 यूनिवर्सिटीज है जिसमें कि 7 गवर्नमेंट है एंड 4 प्राइवेट है। तो इस चीज को आप ध्यान रख सकते हैं।
पंजाब, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड एंड वेस्ट बंगाल। जब आप देखेंगे तो ये टोटल नंबर ऑफ यूनिवर्सिटी जहां की एमएससी Botany की पढ़ाई होती है, और पहला वाला जो कॉलम है जो प्लस के पहले है वो, अ, गवर्नमेंट कॉलेज को इंडिकेट करता है और बाद वाला प्राइवेट कॉलेज को, यानी कि पंजाब में 4 गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज है और 8 जो है आपका प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हो जाता है। अब हम लोग देखते हैं कि बिहार में एमएससी Botany के लिए जो यूनिवर्सिटीज है, जो ती-, 13 यूनिवर्सिटीज है, जिसमें कि 11 गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज है और 2 प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, जैसा कि हम लोगों ने पिछले स्लाइड में देखा है। तो इन सभी यूनिवर्सिटी के नाम क्या है, इनके नाम हम लोग देख लेते हैं। यह है पटना यूनिवर्सिटी जो कि पटना में है, मगध यूनिवर्सिटी जो कि बोध गया में है, पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी जो कि पटना में है, नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी जो कि पटना में है, तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी जो कि भागलपुर में है, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर में है। और भी कुछ यूनिवर्सिटी के नाम जो कि जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा में है, महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी मोतीहारी में है, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा में है, भूपेंद्र नारायण मंडल यूनिवर्सिटी मधेपुरा में है, वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आरा में है। और ये जो आप देख रहे हैं केके यूनिवर्सिटी जो नालंदा में है, एक ये और एक दो, ये दोनों यूनिवर्सिटी आपका प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है, यानी doctor C V Raman university Vaishali, ये दोनों प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जो कि बिहार में है। और इन सभी यूनिवर्सिटी से एमएससी Botany का डिग्री लेकर आप अपना करियर Plant Science में बना सकते हैं। जहां तक कॉलेज की बात है, बिहार में कुल 149, जो आप यहां पर देख रहे हैं, कुल 149 कॉलेज है जिसमें कि बीएससी, अ, Botany ऑनर्स की पढ़ाई होती है, जिसमें से कि 120 आपका गवर्नमेंट कॉलेज है एंड 29 प्राइवेट कॉलेज है। आप यहां पर देख सकते हैं कुछ जो टॉप कॉलेज है जहां की बीएससी Botany ऑनर्स की पढ़ाई होती है उसको मैंने यहां पर इनलिस्ट किया है। उसमें है पटना वीमेन्स कॉलेज पटना, यहाँ बीएससी Botany की पढ़ाई होती है। Patna science college Patna, national college जिसको कि बीएन कॉलेज भी कहा जाता है, मगध महिला college Patna, TNB college Bhagalpur, college of commerce arts and science Patna, Anugrah Narayan Singh college Patna, CM science college Darbhanga, JD women's college Patna, Kisan college Sohsarai Nalanda, RD and DJ college Munger, Nalanda college Bihar Sharif, Sundarwati Mahila college Bhagalpur, Shri Arvind Mahila college Patna. मैंने यहाँ पर, अ, उन यूनिवर्सिटीज के नाम रखे हैं जो जनरली, अ, टॉप, अ, मोस्ट यूनिवर्सिटी के नाम से जाने जाते हैं, अ, खास करके बीएससी Botany ऑनर्स के लिए। सारे कॉलेज को यहाँ पर इनलिस्ट करना संभव नहीं हो पाता, तो मैंने कुछ इंपॉर्टेंट कॉलेज का नाम दिया है। वैसे बाकी कॉलेज से भी बीएससी Botany का डिग्री लिया जा सकता है ऑनर्स के रूप में।
इस प्रकार Plant Science के Scope एंड Review से रिलेटेड इस वीडियो को हम यहाँ समाप्त करते हैं। आप अपना फीडबैक जरूर दें और साइंस से related specially agriculture and biology से रिलेटेड टॉपिक जो आपको जानना हो उस पर वीडियो बनाने के लिए आप कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपको इस चैनल का वीडियो अच्छा लगता हो तो चैनल से जुड़िए और मुझे फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो करिए। सबसे जरूरी वीडियो को शेयर जरूर करिए। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखें। Thank you to stay with us.